नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हिमाचल प्रदेश में चुनाव से पहले आशा वर्कर के 780 पद भरे जाने हैं। इसमें योग्यता क्या मांगी जाएगी, किस डिस्ट्रिक्ट में कितने पद भरे जाने हैं, एज इसमें क्या मांगी जाएगी, न्यूनतम और अधिकतम उम्र क्या मांगी जाएगी, Qualification क्या मांगी जाएगी और आवेदन करने की अंतिम तिथि क्या है, इन सब बातों को इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले आपको बता दें कि चुनाव से पहले तैनात होंगी 780 आशा वर्कर। अब किस डिस्ट्रिक्ट में कितने पद यहाँ पर भरे जाने हैं, तो बिलासपुर में इकतालीस नए पद भरे जाने हैं, चंबा में पचहत्तर, हमीरपुर में इकहत्तर, कांगड़ा में निन्यानवे, किन्नौर में दस, कुल्लू में पैंतीस, लाहौल में तीन, मंडी में इकहत्तर, शिमला में एक सौ पचासी, सिरमौर में उनचास, सोलन में एक सौ दो, ऊना में उनतालीस पद भरे जाने हैं। अब देखिए, विधानसभा चुनाव से पहले स्वास्थ्य विभाग के 780 आशा वर्कर तैनात की जाएगी। प्रदेश सरकार ने मुख्य चिकित्सा अधिकारियों को 20 सितंबर से पहले आवेदन प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए गए हैं। देखिए, जो आवेदन आप करोगे 20 सितंबर से पहले आपको आवेदन करना पड़ेगा। जिला शिमला के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा एक सौ पचासी पद यहाँ पर तैनात किए जाएंगे। सोलन में भी 102 पद यहाँ पर तैनात किए जाएंगे। ये तो बात रही आवेदन की अंतिम तिथि की। इसमें उम्र यहाँ पर क्या मांगी गई है, देखिए उम्र यहाँ पर अगर बात करते हैं 25 से 45 साल आयु वर्ग की महिलाएं आशा वर्कर बनने के लिए आवेदन कर सकेंगी। देखिए, आप 25 से 45 साल के बीच में होने चाहिए। अब बात करते हैं देखिए Qualification की, योग्यता कितनी मांगी गई है, आप कितने पढ़े लिखे होने चाहिए आशा वर्कर के लिए। देखिए, अगर आप ग्रामीण क्षेत्रों से बिलोंग करते हो, आप किसी गांव से संबंध रखते हो, तो देखिए अगर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए आठवीं पास होना ज़रूरी है, अगर शहरी क्षेत्रों में दसवीं पास होना ज़रूरी है। अब यहाँ बात करते हैं कि आवेदन किसके पास किए जाएंगे। ये भी बहुत बड़ी यहाँ पर लोगों को पता नहीं होता इस बारे में कि आवेदन कहाँ करने हैं। देखिए, जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी शहरी जिलों में आशा वर्कर की तैनाती को लेकर इच्छुक अभ्यर्थियों से आवेदन मांगने शुरू भी कर दिए गए हैं। अब देखो, आवेदन कहां पर करने होंगे, मुख्य चिकित्सा अधिकारी शहरी जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर के पास आवेदन किए जाएंगे। अगर आप शहर से बिलोंग करते हो, किसी शहर से बिलोंग करते हो, तो आपको मुख्य चिकित्सा अधिकारी के पास जाकर आवेदन देना होगा। अगर आप ग्रामीण क्षेत्रों से हो तो ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर के पास आवेदन किए जाएंगे। तो ये कुछ एक अपडेट थी आज की वीडियो में। पद मैं आपको बता चुका हूँ, आपको अंतिम तिथि भी मैं बता चुका हूँ, आपको आवेदन कहाँ करने हैं ये भी मैं बता चुका, उम्र भी बता चुका, योग्यता भी बता चुका। तो कुछ एक डिटेल थी जो आपको बतानी थी वो मैं बता चुका हूँ। तो I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। डेली अपडेट्स के लिए अपने चैनल से जुड़े रहना है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ।